मुख्तार अंसारी को mp-एमएलए कोर्ट से 10 साल की सजा सुनाई गई। अफजाल अंसारी पर भी शिकंजा कस रहा है। बात करने के लिए समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता सुनील सिंह साजन है। ये बताइए किस तरीके से आप देख रहे हैं अतीक अहमद के प्रकरण के बाद लगातार ये दूसरा बड़ा मामला है, सजा हुई है 10 साल की। बीजेपी कह रही है कि जिस नैरेटिव पे जा रहे थे माफिया वो लगातार अब कानून के शिकंजे में है।
देखिए, अगर कानून किसी को सजा दे रहा है, माननीय न्यायपालिका किसी को सजा दे रही है, तो उस पर कोई टिप्पणी नहीं है। लेकिन हम माननीय प्रधानमंत्री जी से जरूर अनुरोध करेंगे, हम लोगों को याद है, देश को भी याद है, जब 2014 में पूरे देश से बहुत आशीर्वाद मिला प्रधानमंत्री जी को, पूर्ण बहुमत की सरकार जब बनी, तो जिस दिन पार्लियामेंट की चौखट पर गए थे तो नतमस्तक होकर के प्रणाम करके उन्होंने शपथ ली थी कि जो भी अपराधी हैं और खासतौर से जो राजनीति में हैं, उनको सबको फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट बना करके सबको सजा दिलाएंगे। तो जो उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो लगभग डेढ़ सौ एमएलए ऐसे हैं जो कमल के फूल पर जीत करके आए हैं, जिन पर आरोप हत्या का है, लूट का है, बलात्कार का है, छेड़खानी का है, अपहरण का है, जमीन कब्जा करने का है, रंगदारी लेने का है। इसी तरीके से सैकड़ों सांसद हैं जो माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ पार्लियामेंट में बैठते हैं, कमल के फूल से जीत करके आए हैं। तो सरकार पैरवी करे और ये सुनिश्चित कराए उन सबको भी सजा मिलेगी जो कमल के फूल से जीत करके आए अपराधी हैं, वो राष्ट्रवादी नहीं हो गए हैं।
आपको लगता है एक तरफा कार्रवाई हो रही है क्या कि किन्हीं चुनि-, चुनिंदा लोगों पर ही शिकंजा कसा जा रहा है?
नहीं, हम ये चाहते हैं कि जो आरोपी हैं, जो अपराधी हैं, जो छिनैती करते हैं, डकैती करते हैं, जो अपराध करते हैं, जो बलात्कार करते हैं, जो छेड़खानी करते हैं, जो रंगदारी लेते हैं, उन सबके खिलाफ कार्रवाई हो और उसकी पैरवी सरकार करे। ठीक बात है, माननीय, अ, उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपने मुकदमे वापस ले लिए, उप मुख्यमंत्री के मुकदमे वापस ले लिए, ये बाद का विषय है, ये बाद में देख लेंगे, क्योंकि, अ, छोड़ा तो कोई नहीं जाएगा। दंगाई संगीत सोम कौन था? राणा, जिन पर दंगों के आरोप थे, आपने मुकदमे वापस ले लिए, खैर वो बाद का विषय है, लेकिन अभी जिन पर मुकदमे हैं उनको सरकार सजा दिलवाए।
पिछली सरकारों ने इनको पल्लवित किया, पोषित किया, ये आरोप आप पर बीजेपी तमाम मंत्री लगाते हैं। अतीक अहमद को संरक्षण सपा ने दिया, बसपा का प्रोडक्ट निकला आ, मुख्तार अंसारी, अब इनको खत्म करना सरकार की जिम्मेदारी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी झूठ बोलती है। हम लोग देखते हैं टीवी चैनलों पर कई, ए, पूर्व डीजीपी आकर के झूठ बोलते हैं कि भाई वो तो सपा के दबाव में हम कार्रवाई नहीं कर पाए। अतीक तो दो तीन बार निर्दलीय विधायक था, तब ये सारे अधिकारी थे, भारतीय जनता पार्टी की सरकारें थीं, तब क्यों नहीं कार्रवाई हुई? क्या अतीक पहली बार विधायक समाजवादी पार्टी से हुआ क्या?
निर्दलीय था, उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, तो कहां थे नेता, कहां थे अधिकारी, कौन रोक रहा था उनको? केवल आरोप लगाना कि समाजवादी पार्टी गुंडों को संरक्षण देती है, हम कहां दे रहे हैं? हम तो कह रहे हैं ना, जितने गुंडे हैं उनको सजा दीजिए, कौन रोक रहा है आपको? हम तो, हम तो माननीय प्रधानमंत्री जी से अनुरोध कर रहे हैं कि पैरवी करिए। आप संविधान की शपथ लिए थे, संविधान के चौखट में जाकर के आपने सर रखा था और कहा था कि हम आरोपियों को सजा दिलाएंगे।
न्यायपालिका के
देश की वो बेटियां जो देश के लिए मेडल जीत के लाई हैं, तिरंगे के लिए खेली हैं, उनका शोषण कौन कर रहा है? भारतीय जनता पार्टी का सांसद नहीं है क्या? प्रधानमंत्री जी मौन क्यों है? मुख्यमंत्री जी मौन क्यों है? पूरी सरकार मौन क्यों है? कोई राष्ट्रवादी है क्या वो?
न्यायपालिका के इस फैसले का आप स्वागत करेंगे? तमाम बीजेपी के नेता मंत्री कह रहे हैं कि न्यायपालिका ने अपना काम किया है, जैसा किया वैसा भर रहा है।
देखिए, सरकार से भले भरोसा उठ गया हो, न्यायपालिका पर भरोसा है, देश को भी है, हम लोगों को भी है। न्यायपालिका के डिसीजन पर कोई सवाल नहीं है।
आपके एक और नेता है आजम खान, उनको डर है कि उनकी सदस्यता चली गई, उनके बेटे की चली गई, लेकिन जो काम प्रयागराज में अतीक के साथ हुआ क्या उनके साथ भी हो जाएगा? डर दिखा रहे हैं।
देखिए, सवाल डर स्वाभाविक है। अगर पुलिस अभिरक्षा में किसी की हत्या हो जाए तो क्या डर किसी को नहीं लगना चाहिए? डर तो पत्रकारों को भी लग रहा है। पत्रकार लाइव कर रहे थे और गोली चल गई, शूटरों ने गोली चला दी, अपराधियों ने गोली चला दी, तो डरे तो सब लोग हैं। इसीलिए तो कह रहे हैं उत्तर प्रदेश में खास तौर पर तमंचे वाली सरकार है, जंगल राज है। अब इसको आप रामराज कह लीजिए या आप कह लीजिए कि गुंडा मुक्त हैं।
बिल्कुल साफ तौर पर इस पूरे मामले को लेकर विपक्ष ने भी सवाल किए हैं। कार्रवाई तो ठीक है लेकिन न्याय संगत हो, और उन नेताओं का क्या जिन पर मुकदमे लगे हुए हैं लेकिन अभी तक उस पर सवाल नहीं हो रहा। लखनऊ से कैमरामैन Sanjay के साथ अभिषेक मिश्रा, आज तक।